Alright, check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। दोस्तों वीवो ने फाइनली अपना इंडिया में एक और किलर स्पेक्स वाला 5G smartphone launch कर दिया है, जो कि Vivo iQOO Z8x। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Vivo iQOO Z8x के कंप्लीट डिटेल के बारे में। ये मोबाइल इंडिया में कब लॉन्च होगा, किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होगा, क्या इसके फीचर्स होंगे और सबसे इंपॉर्टेंट क्या आपको ये मोबाइल लेना चाहिए या फिर नहीं, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के डिस्प्ले के बारे में, जिसमें आपको 6.64 इंचेस के एक आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। एस्पेक्ट रेशियो 20:9 होगा और स्क्रीन डेंसिटी 395 PPI होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के स्क्रीन प्रोटेक्शन की, तो इस मोबाइल में गोरिल्ला ग्लास स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर बात करें इस मोबाइल के वेट की, तो ये मोबाइल आपको 200 ग्राम का देखने को मिलेगा। तो इन हैंड फील और हैंडलिंग में आपको थोड़ा सा इशू इस मोबाइल में देखने को मिलेगा और रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में एक डिसेंट डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के प्लेटफॉर्म के बारे में। इस मोबाइल में एंड्रॉइड 13 ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। तो आपको इस मोबाइल में थोड़े से ब्लोटवेयर्स भी देखने को मिलेंगे, लेकिन आप उनको डिलीट कर पाएंगे। अगर बात करें चिपसेट की, तो इस मोबाइल में स्नैपड्रैगन 6 Gen 1 प्रोसेसर आपको देखने को मिलेगा। तो इस मोबाइल में काफ़ी तगड़ा प्रोसेसर आपको देखने को मिलेगा। तो गेमिंग एक्सपीरियंस इस मोबाइल में आपको काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिल जाएगा और डे टू डे परफॉर्मेंस भी इस मोबाइल की एकदम स्मूथ होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के ग्राफिक्स की, तो इस मोबाइल में एड्रीनो 710 जीपी आपको देखने को मिलेगा। तो गेमिंग ग्राफिक्स भी आपको इस मोबाइल में एकदम क्लियर देखने को मिलेंगे और गेमिंग के वक्त फ्रेम ड्रॉप इस मोबाइल में एकदम ना के बराबर होगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में काफ़ी तगड़ा प्रोसेसर आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इस मोबाइल के मेन कैमरे की, जिसमें 50 और 2 मेगापिक्सल का एक डुअल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस मोबाइल में HDR और 10x digital zoom का फीचर भी देखने को मिलेगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की, तो आप इस मोबाइल से 4K 1080p में काफ़ी अच्छी क्वालिटी के फोटोज और वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की, तो इस मोबाइल में 8 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी 1080p होगी। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में काफ़ी अच्छी क्वालिटी का कैमरा सेगमेंट आपको देखने को मिलेगा। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कार्ड स्लॉट की, तो इस मोबाइल में माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट आपको देखने को मिलेगा। इंटरनल मेमोरी बस 128 GB ही होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के रैम की, तो ये मोबाइल बस आपको 8 GB में ही देखने को मिलेगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की, तो इस मोबाइल में एक अच्छी क्वालिटी का लाउड स्पीकर आपको देखने को मिलेगा और 3.5 mm जैक का फीचर भी इस मोबाइल में होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो इस मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको साइड माउंटेड देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इस मोबाइल की बैटरी की, जिसमें आपको 6000 mAh की काफ़ी बड़ी LiPo battery आपको देखने को मिलेगी। तो आप इस मोबाइल में नॉन स्टॉप गेमिंग भी कर पाएंगे। अगर बात करें इस मोबाइल का चार्जिंग की, तो इस मोबाइल में 44 वाट के फास्ट चार्जिंग का फीचर भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में काफ़ी अच्छा बैटरी सेगमेंट आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस मोबाइल के कुछ कॉमन फीचर्स की, तो इस मोबाइल में 2.0 टाइप से USB port आपको देखने को मिलेगा और इंफ्रारेड पोर्ट और NFC का फीचर आपको इस मोबाइल में देखने को नहीं मिलेगा।
अब चलते हैं इस मोबाइल के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के कलर, प्राइस और रिलीज डेट की। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कलर की, तो ये मोबाइल आपको ब्लैक, ब्लू और वाइट कलर में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस मोबाइल का प्राइस सोलह हज़ार एक सौ नब्बे होगा। अगर बात करें इस मोबाइल का रिलीज डेट की, तो ये मोबाइल 18 जनवरी को रिलीज हो जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों वीवो की तरफ से आपको इस मोबाइल में सारी फीचर काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपका सोलह हज़ार का बजट है तो आप ये मोबाइल ले सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं इस मोबाइल के रेटिंग की। तो इस मोबाइल के सारे फीचरों को देखते हुए इस मोबाइल की स्टोन रेटिंग होगी सिक्स आउट ऑफ टेन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।